डिप्टी कमिश्नर जम्मू अंशुल गर्ग ने ये अपील की है सभी eateries से और रेस्टोरेंट से कि वो Home delivery में शिफ्ट कर जाएं। अब अपील की है यानी कि उनके लिए मैंडेटरी नहीं है कि वो Home delivery ही करें, लेकिन मकसद ये है कि कोशिश की जाए कि अगर Home delivery के ऊपर फोकस रखा जा सकता है तो वो बेहतर है। साथ ही में उन्होंने एक ऑर्डर निकाला है जिसमें बताया है कि कमिटीज़ कॉन्स्टिट्यूट की जाएंगी इंश्योर करने के लिए कि जम्मू सिटी के म्युनिसिपल लिमिट्स में जितनी भी eateries हैं, जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं, वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग का प्रॉपर पालन किया जाए और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है उसका पालन किया जाए। ऐसे में जम्मू नॉर्थ में जल सिंह जो तहसीलदार हैं जम्मू नॉर्थ, परवेज़ अहमद जो फूड सेफ्टी ऑफिसर हैं, सुमित कुमार जो कि इंस्पेक्टर हैं लीगल मेट्रोलॉजी के, उन्हें जम्मू नॉर्थ की एक कमेटी बना दी गई है कि जम्मू नॉर्थ में जितनी भी eateries और रेस्टोरेंट्स आते हैं वहाँ पर देखा ये जाएगा कि क्या प्रॉपर एसओपीज़ को फॉलो किया जा रहा है, क्या जो लोग उन eateries में आ रहे हैं वो एंटर करते समय और निकलते समय मास्क पहन रहे हैं, खाना खाते समय तो मास्क पहन नहीं सकते, इसीलिए वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग बहुत मैटर करती है कि क्या आपने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखी हुई है। उसके अलावा जम्मू के जो एरिया है उसमें कमलप्रीत सिंह तहसीलदार जम्मू खास, जुल्फिकार अली जो कि फूड सेफ्टी ऑफिसर हैं, पूजा कुमार जो कि इंस्पेक्टर हैं लीगल मेट्रोलॉजी की, उन्हें जम्मू की कमेटी में रखा गया है। बाहू की कमेटी में रोहित शर्मा जो तहसीलदार बाहू हैं, राजकुमार गुप्ता जो फूड सेफ्टी ऑफिसर हैं और मोहसिन खतीब जो कि इंस्पेक्टर हैं लीगल मेट्रोलॉजी के, उन्हें बाहू की कमेटी में रखा गया है। आखिर में जम्मू वेस्ट की कमेटी बनाई गई है जिसमें मोहित गुप्ता हैं तहसीलदार जम्मू वेस्ट, राजेश सिंह है फूड सेफ्टी ऑफिसर, निपुण कुमार है इंस्पेक्टर लीगल मेट्रोलॉजी। इनसे कहा यह गया है कि इन कमिटीज़ को ये इंश्योर करना है कि eateries और रेस्टोरेंट्स जो जम्मू शहर की म्युनिसिपल लिमिट्स के अंदर अंदर हैं वहाँ पर कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है उसे फॉलो किया जा रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो eateries में हो रही है और ताकि कोई भी क्लटरिंग जो है वो इन रेस्टोरेंट्स में ना हो रही हो, यानी कि भीड़ इकट्ठा रेस्टोरेंट्स में ना हो रही हो। उसके अलावा रेस्टोरेंट्स को भी ये परसुएड करने का काम जो है इन कमिटीज़ को दिया गया है कि आप रेस्टोरेंट ओनर्स को, ईटरी ओनर्स को ये कन्विंस करें कि वो Home delivery ओनली कर दें, यानी कि आप किसी भी रेस्टोरेंट पर जाते हैं, कोई कस्टमर जाता है तो वो कस्टमर को बोल दें कि हम केवल Home delivery कर रहे हैं, या वो ये बोल दें कि आप सामान पैक करवाएं तो आप जाएं, प्लीज़ यहाँ पर ना रुकें, कोविड-19 के एसओपीज़ का पालन करें। अब ये अपील की गई है, ये मैंडेटरी नहीं किया गया। इंस्पेक्ट करने के लिए कहा है कि रेगुलर सैनिटाइजेशन और जो हाइजीन एक प्रेमिसेस में होनी चाहिए, क्या उसे फॉलो किया जा रहा है या फॉलो नहीं किया जा रहा। ऑलरेडी डिप्टी कमिश्नर जम्मू ने आज जो आदेश दिए थे शॉप्स को लेकर कि मंडे, ट्यूसडे, फ्राइडे या पर्टिकुलर दिन पर कौन कौन सी दुकानें खुलेंगी, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को बता दी गई कि कौन कौन सी दुकानें खुलेंगी और ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को बता दिया गया कि कौन कौन सी दुकानें खुलेंगी। लेकिन स्ट्रीट वेंडर्स को क्योंकि ऑलरेडी इजाज़त है और साथ ही में eateries और बेकरीज को, क्योंकि इजाज़त है कि वो पूरा टाइम खुल सकते हैं, पूरे हफ्ते में खुल सकती हैं, इसी के चलते जो है eateries को लेकर एक सेपरेट ऑर्डर निकाल कर कमिटीज़ बनाई गई हैं ये इंश्योर करने के लिए कि eateries में ज़्यादा रश ना पड़े। उसके अलावा Rajouri में भी जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट Rajouri के हैं, उन्होंने कोविड 19 की गाइडलाइंस निकाली हैं इंश्योर करने के लिए कि Rajouri में भी कोविड 19 के केसेस पर काबू पाया जा सके। जहां एक तरफ शॉप्स को लेकर, जो कि शॉप्स मेजर मार्केट्स में हैं, बाजार्स में हैं, मॉल्स में हैं, म्युनिसिपल लिमिट्स के अंदर, उनको लेकर ये कहा है कि 50% शॉप्स खुलेंगी। उसमें भी सेट कर दिया गया है कि जो कंसर्न्ड तहसीलदार या SHO होंगे एक एरिया के, वो मार्केट की ओपनिंग को रेगुलेट करेंगे। रेगुलेट इस तरीके से कि ऑड इवन बेसिस पर ऑल्टरनेट डेज पर दुकानें खोली जाएंगी। दुकान का नंबर ऑड नंबर है तो ऑड डेज पर वो दुकान, ऑड डेट्स पर वो दुकान खुलेंगी। दुकान का नंबर इवन नंबर है तो इवन डेट्स पर वो दुकान खुलेगी। इस हिसाब से जो है टाइमिंग भी फिक्स कर दी गई है। आठ, सुबह 8 बजे से लेकर शाम को 8 बजे तक दुकानें Rajouri में खुलेंगी। और जो कंसर्न्ड एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं म्युनिसिपल काउंसिल के और कमेटी के, उन्हें ये इंश्योर करना है कि जो शॉप्स हैं उन्हें मार्क कर दिया जाए ताकि कोविड 19 के इन प्रिवेंटिव मेजर्स को प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया जा सके। शॉप्स को लेकर ये भी कहा है कि जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं वो सुबह 7 बजे से लेकर शाम को 7 बजे तक दुकानें खुल सकती हैं, जिसमें चिकन की दुकानें हैं, मटन की दुकानें हैं, डेयरी की, LPG की, केरोसिन ऑयल की, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल शॉप्स हैं, राशन डिपो है, बेकरी है, केमिस्ट की शॉप्स हैं, लेबॉरेटरीज हैं, क्लिनिकल इस्टेब्लिशमेंट्स हैं। इनको लेकर ये कहा है कि चाहे ये शॉप्स जो हैं वो पॉपुलेटेड एरियाज, डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज हैं या मार्केट्स हैं, जैसे कि दरहाल है या कोटरंका है, बुद्धल है या मजाकोट है, इन इलाकों में भी अगर ये शॉप्स हैं तो भी ये दुकानें जो हैं पूरे हफ्ते खुल सकती हैं। लेकिन संडे को कोई भी दुकान जो है पूरी Rajouri एरिया में किसी भी मार्केट में नहीं खुलेंगी, सिवाय एसेंशियल कमोडिटीज़ वाली जो दुकानें मैंने आपको बताई उनको छोड़कर बाकी कोई भी दुकान संडे के दिन जो है Rajouri में नहीं खोली जाएंगी। उसके अलावा मार्केट्स को लेकर ये भी कहा है कि जो केटरिंग स्टाफ है सभी होटल्स और रेस्टोरेंट्स का, उन्हें इंश्योर करना है कि वो प्रॉपर मास्क पहने। कोई भी व्यक्ति अगर मार्केट में जा रहा है उन्हें इंश्योर करना है कि वो प्रॉपर मास्क पहने। जो ड्राइवर्स और कंडक्टर्स हैं उन्हें भी ये इंश्योर करना है कि कोई पैसेंजर अगर गाड़ी में चढ़ रहा है तो वो मास्क पहनकर चढ़ें। जितने भी पर्सनस हैं जो कि 45 साल से ऊपर हैं उन्हें ये कहा गया है कि आप अपने आप को जल्द से जल्द वैक्सीनेट कराएं। और कोविड टेस्टिंग सेंटर जो हैं उन्हें गम, सभी गवर्नमेंट ऑफिसेज के बाहर, जो कि गवर्नमेंट ऑफिसेज आउटस्कर्ट्स में हैं, वहाँ पर इस्टेब्लिश करने का भी आदेश दिया गया है। ADC का दफ्तर हो, तहसीलदार का दफ्तर हो, BDO का दफ्तर हो या फिर बैंक्स हो, उन बैंक्स की भी लिस्ट एक बताई जाएगी, जिस बैंक बताया जाएगा कि वहाँ पर एक स्पेशल टेस्टिंग टीम जो है वो डिप्लॉय की जाएगी ताकि जो लोग वहाँ पर आ रहे हैं वो जो है अपना कोविड का टेस्ट करवा लें। ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर और SHO को ये कहा गया है कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को लेकर वो लोगों में अवेयरनेस फैलाएं पब्लिक अनाउंसमेंट्स करते हुए। स्ट्रिक्ट जो है आ, को, ये कोविड 19 को लेकर SOPs के जितने भी ऑर्डर्स निकलते हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन करें और अगर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती तो फाइन भी करते रहें। चीफ मेडिकल ऑफिसर Rajouri को ये कहा है कि रीएक्टिवेशन और री एस्टैब्लिशमेंट है जो कोविड केयर सेंटर का उसे किया जाए एज पर SOPs।
दो दिनों के अंदर अंदर। और उसके अलावा कमिटीज़ जो हैं वो बनाई जाएंगी इसी कोविड केयर सेंटर्स का ख्याल रखने के लिए, मैनेजमेंट कमिटीज़ बनाई जाएंगी। और साथ ही में ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर को ये भी इंश्योर करना है कि मोबाइल टीम्स बनाई जाएं जो कि सैम्पलिंग और टेस्टिंग करेंगे आरटीपीसीआर भी और रैट की, उन लोगों की जो कि होम आइसोलेशन में है, उन लोगों की जो कि माइक्रो कंटेनमेंट जोन के अंदर रह रहे हैं। उसके अलावा जो है, जो आदेश लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने दिए थे पूरे जम्मू कश्मीर को लेकर, उन आदेशों का भी जिक्र इस ऑर्डर में किया गया है। यानी कि ऑफिशियल तौर पर Rajouri में ये कह दिया गया है कि जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, वो बंद रहेंगी। उसके अलावा जो सीलिंग है लोगों की, यानी कि आप फ्यूनरल्स में 20 लोग इकट्ठा हो सकते हैं, इंडोर कोई गैदरिंग है तो 50 लोग इकट्ठा हो सकते हैं, आउटडोर कोई गैदरिंग है तो 100 लोग इकट्ठा हो सकते हैं। ऐसे में जो सीनियर सुपरिटेंडेंट है पुलिस के, एसएसपी हैं या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट है, तहसीलदार कंसर्न है, उन्हें इंश्योर करना है कि ये इन कानूनों का पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है। साथ ही में Rajouri में भी कोई भी व्यक्ति अगर बाहर से आ रहा है, यानी कि कोई भी आउटसाइड, यानी कि जम्मू कश्मीर का रहने वाला नहीं, बाहर से कोई ट्रैवल करके आ रहा है, Rajouri में आ रहा है, तो उसकी भी कोविड-19 की टेस्टिंग जो है वो मैंडेटरी की गई है। साथ साथ में जितने भी क्राउडेड मार्केट्स हैं उनमें कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को इंश्योर करवाना है, ये काम भी एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और सब डिविजनल मजिस्ट्रेट का रखा गया है। साथ ही में जो ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर हैं, तहसीलदार हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हैं, उन्हें जो है एक मैकेनिज्म पुट इन प्लेस करना है ताकि उस मैकेनिज्म को पालन करते हुए एक तो क्राउड भी इकट्ठा ना हो, अगर क्राउड इकट्ठा होता है तो उससे कैसे डील करना है वो भी डिसाइड किया जाए। नाइट कर्फ्यू भी जो है वो रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक Rajouri में लगा दिया गया है। ये नाइट कर्फ्यू आप जानते हैं कि सभी जितने भी डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर की हैं उन सभी में भी लगाया गया है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को लेकर यानी कि Matador, mini buses, tempos, buses, autos को लेकर ये कह दिया है कि केवल 50% सीटिंग कैपेसिटी पर ये गाड़ियाँ चलेंगी और ये भी इंश्योर करना होगा कि जितने भी पैसेंजर्स चढ़ रहे हैं वो मास्क पहने रखें। जो शॉप्स मार्केट्स में हैं उनको लेकर मैंने आपको बता दिया कि 50% ही केवल शॉप्स को खुलने की इजाज़त दी गई है। साथ ही में अब जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं अलग अलग एग्जीक्यूटिंग एजेंसीज के, उनको ये इंश्योर करना है कि जो लेबरर्स उनके साथ काम कर रहे हैं वो भी मास्क पहने रखें। उसके साथ साथ जो भी ड्राइवर्स और कंडक्टर्स हैं वो भी मास्क पहन कर रखें। और साथ ही में और अन्य कई गाइडलाइंस बताई गई हैं। ये पूरा ऑर्डर भी हम आपके साथ जो है thestraightline के फेसबुक पेज पर जो स्टोरीज आती हैं उस स्टोरीज में शेयर कर देंगे। और उसके अलावा डिप्टी कमिश्नर जम्मू ने भी जो आज कमिटीज़ बनाई हैं, जिन कमिटीज़ के नंबर तक दिए गए हैं, ऑफिसर्स के नंबर दिए गए हैं, जिन्हें आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, परेशानी आ रही है, या अगर आपको लगता है कि कहीं पर eatery में बहुत भीड़ इकट्ठा हुई है जो कि कोविड-19 के चलते सही नहीं है, तो उस नंबर पर कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं और वो ऑर्डर भी हम आपके साथ thestraightline के पेज पर शेयर कर देंगे। लेकिन फिलहाल बात ये कि जिस तरीके से कल 2000 से ज़्यादा कोविड-19 के केसेस जम्मू कश्मीर में देखने को मिले और लगभग 14 डेथ्स जो हैं वो कल पूरे दिन में जम्मू कश्मीर में हुई, उस बात को ध्यान में रखते हुए ये जो कदम सरकार ने उठाए हैं, इन कदमों का पालन करने की ज़रूरत है। अब इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए आम लोगों को भी कॉन्शियस होना पड़ेगा और उन्हें ये समझना पड़ेगा कि ये जो कदम उठाए जा रहे हैं ये कोविड-19 की कारण बिगड़ती हुई स्थिति को ध्यान में रखते हुए लिए जा रहे हैं। आप मास्क पहनें, आप सोशल डिस्टेंसिंग करें तो आप अपनी ज़िंदगी जैसे जी रहे थे वैसे जी सकते हैं। लेकिन क्योंकि अभी भी मार्केट्स में जब आप जाते हैं तो आपको लोग वो मिलते हैं जिन्होंने अपना मास्क जो है नाक से नीचे रखा होता है। इसके कारण भी, ये भी एक कारण है कि कोविड 19 के केसेस तो बढ़ते जा रहे हैं और एडमिनिस्ट्रेशन भी ये सोच रही है कि हमने तो रिस्ट्रिक्शंस लगा दी, लेकिन उसके बावजूद भी आखिर ये केसेस कम क्यों नहीं हो रहे।